8.4 एक्सरसाइज क्वेश्चन 5 का एट पार्ट है। Prove this identity, sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sec A का whole square equal to seven plus tan square plus cot square. यहाँ पे हमें ए लिखना होगा क्योंकि क्वेश्चन में ए लिखा हुआ है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये दोनों स्क्वायर खोल लेते हैं, A square plus B square plus two A B की आइडेंटिटी से। इसका भी खोल देते हैं। बस अभी यहाँ पे आपको बस एक काम करना है और एक लाइन में हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। इस तरह से सोचना है कि हमें सेवन नंबर चाहिए, तो सेवन नंबर लाने के लिए हम क्या करेंगे, sine square plus cos square, इनको तो हम कर लेते हैं एक साथ क्योंकि इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, तो वन तो ऐसे आ जाएगा, प्लस टू साइन, इस कोसेक की जगह लिख देते हैं वन अपॉन साइन, ये कट गया, टू ये आ गया। फिर सेक की जगह लिख देते हैं वन अपॉन कोस, ये भी कट गया, तो टू और टू फाइव और टू और टू फोर और वन फाइव आ गया, प्लस अब दो टर्म बची हैं, कोसेक स्क्वायर की जगह लिख देते हैं वन प्लस कोट स्क्वायर। क्यों लिखा? क्योंकि वन प्लस कोट स्क्वायर हमें कोट लाना है। ऐसे सेक स्क्वायर की जगह लिख देते हैं वन प्लस टेन स्क्वायर। तो इस तरह से हमने सारी आइडेंटिटी लगा दी जो भी हमें रिक्वायरमेंट थी। अब ये हमारा वन हो गया, two two four one six four five और one six plus cot square plus tan square, यानी seven plus tan square plus cot square, ये हमारा आ गया आर एच एस। तो अगर एग्जाम में आप ये क्वेश्चन करोगे तो यहाँ पे लिखना मत भूलना कि हमने कोसेक को वन अपॉन साइन पुट किया है, सेक को वन अपॉन कोस और कोसेक स्क्वायर को वन प्लस कोट स्क्वायर, सारी आइडेंटिटी हमें लिखनी चाहिए, और सेक स्क्वायर की जगह वन प्लस टेन स्क्वायर। तो ये हमारा क्वेश्चन था, काफी इंपॉर्टेंट, उम्मीद है आ गया होगा सभी को समझ में।